सुप्रीम कोर्ट का अहम फैसला। पेंशन भोगी हैं, जितने भी पेंशन धारक हैं, उनकी पेंशन को लेकर एक बड़ा फैसला लिया गया है। इस वीडियो में हम आपको बताते हैं क्या है सुप्रीम कोर्ट का आखिरकार बड़ा फैसला। भले ही आपकी सैलरी लाखों में है, लेकिन आगे चलकर पेंशन एक बड़ा सहारा होता है। यही वजह है कि उम्र के एक पड़ाव के बाद अक्सर टेंशन शुरू हो जाती है पेंशन को लेकर कि क्या होगा आखिरकार, तो हर कोई ज़्यादा से ज़्यादा पेंशन पाना चाहता है। आज हम इसी मुद्दे पर बात करेंगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में जो फैसले के बाद कई लोगों की टेंशन है उसको बढ़ा दी गई है, तो कई लोगों की टेंशन घटा दी गई है। अगर आप भी ज़्यादा पेंशन पाने चाहते हैं, आपकी मंथली बेसिक सैलरी पंद्रह हज़ार रुपये से ज़्यादा तो होनी ही चाहिए, साथ में कई सारी शर्तें भी पूरी करनी होगी। सुप्रीम कोर्ट के हाल ही में फैसले के बाद आपको क्या करना चाहिए, यही बात हम आपको बताते हैं। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। अगर आपको ज़्यादा पेंशन पाने चाहते हैं, अगर आपकी जो मंथली पेंशन है दोस्तों वो पंद्रह हज़ार रुपये है, तो दोस्तों इसमें बहुत सारी शर्तों को आपको पूरी करनी होगी। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। तो इसमें पहली जो शर्त बताई गई है, आपको एक सितंबर 2014 तक ईपीएफ का मेंबर होना चाहिए। ज़्यादा पेंशन के लिए ईपीएस में भी कई बदलाव पर सहमति भी जरूरी है। अगर अभी तक आपने सहमति नहीं दी गई है तो इसके लिए चार महीने का आपको टाइम दिया गया है। इसके लिए एम्प्लॉयज और एम्प्लॉयर को ईपीएफओ में ज्वाइंट
डिक्लेरेशन देना होगा। ईपीएफओ में ज्वाइंट डिक्लेरेशन देने की आखिरी जो डेट इसमें बताई गई दोस्तों वो तीन मार्च दो हज़ार तेईस है। पेंशन का यह निर्णय ऑप्शनल है और कोई चाहे तो इस स्कीम से बाहर भी रह सकता है। जी हाँ दोस्तों, जो आपको ठीक लगे उसी अकॉर्डिंग आप इसमें फैसला ले सकते हैं। तो दोस्तों, ज़्यादा पेंशन पाने के लिए जो ज़्यादा कंट्रीब्यूशन क्या है, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद अब जो एम्प्लॉय को क्या कदम उठाना चाहिए, तो इस सवाल का जवाब देते हुए अंशुल प्रकाश ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने एक पॉइंट एक छः फीसदी से ज़्यादा कंट्रीब्यूशन को गैर कानूनी ठहराया है। ईपीएस में संशोधन के तहत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन का प्रभाव और अब जो पंद्रह हज़ार रुपये प्रति माह से ज़्यादा बेसिक सैलरी होने पर ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किया जा सकता है। हालांकि दोस्तों, कोर्ट ने इस फैसले के इस हिस्से को अभी मुलतवी रखा है। ईपीएफओ को छः महीने में जरूरी जो फैसला लेने को कहा गया है। ईपीएफओ पेंशन के लिए फंड का विकल्प खोजने के लिए कहा गया है। जिन लोगों के ज़्यादा कंट्रीब्यूशन दे दिया है, एक सितंबर 2014 से पहले रिटायर हो चुके और ईपीएस की जो नई स्कीम को स्वीकार करने वाले ज़्यादा पेंशन के हकदार होंगे। जिन्होंने रिटायरमेंट से पहले नई स्कीम को स्वीकार नहीं किया गया उन्हें फ़ायदा नहीं होगा। बाद में रिटायर होने वाले गाइडलाइंस से और सफाई आएगी। तीन जनवरी 2023 तक ईपीएफओ को गाइडलाइंस लाने का निर्देश दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, जिन कंपनियों में अपने पीएफ ट्रस्ट है और उनका क्या है वो भी हम बात करते हैं। दोस्तों, इसमें बताया गया है अगर कंपनियों में अपने पीएफ ट्रस्ट है लेकिन पीएफ कंट्रीब्यूशन ईपीएफओ में जाता है तो ऐसे संस्थानों को भी ईपीएफ में बदलाव लागू करना होगा। अपने कर्मचारियों को ज़्यादा कंट्रीब्यूशन का विकल्प देना होगा। ईपीएफओ को गाइडलाइन से के कई सारी बातें साफ होगी। जी हाँ दोस्तों, ये इसमें जो बताया गया है दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा फैसला आया है, जो इसमें E P F joint direction देने की जो लास्ट डेट है वो दोस्तों वो तीन मार्च दो हज़ार तेईस है, तो आप जल्द से जल्द करवा सकते हैं। तो इसमें ऑप्शन भी दिया गया है। ये थी आज की मेरी लेटेस्ट अपडेट। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें।